Hello and welcome to my channel अपना इंशुरेंस वाला आज इस वीडियो में मैं आपको जीवन बीमा के बारे में बताऊंगी कि जीवन बीमा क्या है, जीवन बीमा क्यों खरी दें और जीवन बीमा कैसे काम करता है देखे हमारी लाइफ में बहुत सारी चीजे होती हैं, जो अचानक हमारे साथ हो जाती है, जैसे कोई एकसिदेन्ट हो जाना या किसी प्रकार की बीमारी हमें हो जाना लेकिन एक ऐसी चीज है जिसके बारे में हमें पता होता है वो है मित्यु जो जिन्दगी की सच्चाई होती है देखी इंशुरेंस एक ऐसा प्रोड़क्ट है जो अंचाही नुकसान से हमें सुरक्षित करवाता है आपके न रहने पर भी आपकी परिवार को सुरक्षा प्रदान करता है चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि लाइफ इंशुरेंस कैसे काम करता है लाइफ इंशुरेंस एक कॉंट्रेक्ट होता है जो एक पॉलिसी होल्डर यानि बीमा लेने वाला और इंशुरेंस कंपनी के बीच में होता है यानि पॉलिसी होल्डर के साथ कोई भी धुरगटना होने पर उसके परिवार को एक गारिंटेट पैसा मिलता है जिससे उसका परिवार आर्तिक दंगी से बच पाता है चलिए एक एक्जामपल से समझते हैं कि जब आप कोई पॉलिसी लेते हैं तो हर साल कुछ पैसा प्रीमियम के रूप में आप जमा करते हैं और बदले में दुरगटना से मित्यू होने पर बीमा कंपनी आपके परिवार को एक फिक्स रकम दे देती है और आपके जीवित रहने पर एक तय समय के बाद बोनस जोड़कर आपको पैसा वापस दिया जाता है अब अगला सवाल है कि क्या आपको लाइफ इंशरेंस की जरूरत है अगर आपके उपर कोई निर्भर है जैसे कि आपके माता-पीता आपकी भाई-बेहन या पती-पतनी या बच्चे तो आपको आज हे इंशरेंस करवाना चाहिए लेकिन अगर आपके उपर कोई जिम्मेदारी नहीं होय है तो आपको बीमा की कोई आवशक्ता नहीं है चलिए एक example से समझते हैं एक आदमी है जिसका नाम रमेश है उनकी उमर है 35 साल और वो घर में अकेले कमाने वाले हैं उनकी एक पत्नी और दो प्यारे से बच्चे हैं और उन पर car loan और house loan दोनों हैं और एक दिन अचानक रमेश अपनी परिवार के बीच में नहीं रहता है तो उससे क्या फरक पड़ेगा और रमेश ने कोई insurance भी नहीं कराया हुआ है तो परिवार में जो पैसा आ रहा था वो आना बंध हो जाएगा कहीं न गहीं परिवार को आर्थी तंगी से गुजरना पड़ेगा जो घर जिस जो loan पर घर लिया हुआ था रमेश ने हो सकता है कि वो भी परिवार से ले लिया जाए क्योंकि हर महीने EMI नहीं जा रही है और जो बच्चे हैं वो आगे जाके कॉलेज पढ़ना चाते हैं तो उनका वो सबना भी अधूरा रह जाएगा और अगर रमेश ने Life Insurance लिया है तो जो पैसा और प्रीमियम रमेश ने XYZ कंपनी को दिया था तो रमेश के मित्यों के बाद सारा पैसा कॉंट्रेक्ट के हिसाब से उसके पैवार को मिल जाएगा जिससे की परवार अर्थी संगी से बच पाएगा तो आज ही अपने भविश्य के बारे में नेड़ने ले अपनी जिम्मिदारियां पूरी करने के लिए Life Insurance जरूर करवाएं और इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं दिये होए नंबर पे कॉल कर सकते हैं या इमेल कर सकते हैं थैंक्यों फॉर वाचिंग प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल